हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि बाइक के Tubeless Tire में अगर एयर लीकेज का प्रॉब्लम हो रहा हो, एयर टायर के अंदर रुक नहीं पा रही हो, तो उस Tubeless Tire का कन्वर्जन Tube Tire में कैसे किया जाता है उसके बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, जिससे आप जान पाएँगे कि कैसे Tubeless Tire को Tube Tire में कन्वर्ट किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें व्हीकल से व्हील को रिमूव करना पड़ेगा। तो व्हील को रिमूव रिमूव करने के लिए सबसे पहले हमने उसका 17 नंबर का जो एक्सल का, जो फ्रंट एक्सल का जो नट है, उस नट को हमने आ, खोला स्पैनर से। उसके बाद उसको रिमूव किया। रिमूव करने के बाद एक्सल को निकाला और ये व्हीकल को हमने आ, किसी स्टूल के ऊपर रेस्ट करना है, जो जिससे कि उसका फ्रंट व्हील फ्री हो जाए, ग्राउंड क्लियरेंस उसमें बन जाए। उसके बाद व्हील को हमने निकाला। व्हील को निकालने के बाद उसका व्हील नोज़ल कैप निकाला। नोज़ल कैप को रिमूव करने के बाद हमने उसकी जो वाल बॉडी का जो वाल्व है उस वाल्व को निकाला वाल डाई से, और ये जो वाल बॉडी का जो नट है उस नट को हमने 14 नंबर के स्पैनर से खोलना है। खोलने के बाद हमने टायर को चारों तरफ से प्रेस करना है जिससे कि उसमें गैप बन जाए, और उसके बाद टायर लीवर से इसको टायर को निकालना है। स्टार्टिंग में हमें दो टायर लीवर की ज़रूरत है, बाद में जब इसमें थोड़ा गैप बन जाता है तो हम एक लीवर को हटा सकते हैं और एक ही लीवर से उसके बाद हम टायर की जो बीडिंग है उसको बाहर निकालेंगे। पूरा टायर हमें रिम से अलग करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक साइड उसकी हमने उसकी बीडिंग निकालनी है। उसके बाद ये वाल बॉडी आपने देखा कि पहले घूम रही थी, तो हमने अंदर से प्लायर से पकड़कर इसको जो इसका लॉक नट है उसको निकालना है। लॉक नट निकालने के बाद एक वॉशर है, उसके बाद हम ये वाल बॉडी को रिमूव करेंगे, क्योंकि इसमें ट्यूब हम डाल रहे हैं तो इसमें ट्यूब वाली ही वाल बॉडी आएगी, क्योंकि अब ये Tube Tire हो जाएगा। तो ये वाल बॉडी का नट हमने खोला और इस ट्यूब को हमने अंदर ये टायर लीवर से उसको टायर को नीचे को करके वाल बॉडी को इंसर्ट करना है होल में। उसके बाद टायर को वापस से जो ट्यूब है उसको टायर के अंदर इंसर्ट करना है प्रॉपरली। ट्यूब डालते समय हमें ध्यान रखना है कि ट्यूब फोल्ड ना हो, उसको प्रॉपरली अंदर इंसर्ट करना है। ये इंसर्ट करने के बाद हमने जो टायर है, टायर को अंदर प्रेस करना है।
इसी बीडिंग को चारों तरफ़ से हमने पहले इजीली पाँव से दबाना है, उसके बाद हम टायर लीवर से उसको अंदर इंसर्ट करेंगे, जिसके लिए हमें एक तरफ़ से टायर को दबाना पड़ेगा पाँव से, जिससे कि वो निकल ना पाए बाहर, और दूसरी तरफ़ से हमने टायर लीवर की सहायता से उसको अंदर को प्रेस करना है। और लास्ट में आप देख रहे हैं कि हम अगर उसको पाँव से भी अंदर दबाएँगे तो ये अंदर इंसर्ट हो जाएगा। अब इंसर्ट होने के बाद हमने इसमें जो वाल्व बॉडी में जो वाल्व था उस वाल्व को वाल्व डाई से टाइट करना है और लॉकिंग नट को हल्का सा लगा लेंगे, पूरा टाइट नहीं करना है। उसके बाद हमने सॉफ्ट सॉल्यूशन जो होता है उसको अप्लाई करना है, जिससे कि टायर में जब हम हवा भरेंगे तो वो चारों तरफ़ से प्रॉपरली बैठ जाए। अगर ये प्रॉपरली नहीं बैठेगा तो टायर में बबलिंग हो सकती है। तो इसलिए सॉफ्ट सॉल्यूशन का इस्तेमाल करने के बाद हम इसमें एयर भरेंगे। एयर हम ये हैंड पंप से इसमें जो मैनुअल जो हमारा पंप है इससे भर रहे हैं। इसके बाद हम इसकी एयर को हम चेक कर लेंगे और गेज से चेक करने के बाद इसमें जितनी आवश्यकता है उतनी ही हवा इसमें हम भरेंगे। उसके बाद व्हीकल में इस व्हील को हम लगा लेंगे, जिस प्रकार से हमने खोला था व्हील को। राइट साइड में इसका आप देख रहे होंगे ये स्पीडोमीटर गियर है और दूसरी तरफ़ ये स्पेसर हमने डालना है। स्पेसर और व्हील जो स्पीडोमीटर गियर था उसको लगाने के बाद हमने एक्सल को इंसर्ट करना है। एक्सल को इंसर्ट करने में अगर इजीली नहीं जा रहा हो तो थोड़ा हैमर का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। उसके बाद जो सेवनटीन नंबर का नट था उस नट को लगा लेना है और दूसरी तरफ़ से हमने 14 के स्पैनर से उसको होल्ड करना है एक्सल को और दूसरी तरफ़ से 17 नंबर के स्पैनर से नट को टाइट कर लेंगे। नट को टाइट करने से पहले जब हम इसको टाइट कर रहे हैं तो उस टाइम में हमने व्हील को थोड़ा सा घुमा लेना है और ब्रेक अप्लाई करने के बाद ही व्हील को टाइट करना है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर जो Tubeless Tire था उसको हमने Tube Tire में कन्वर्ट किया। फ़िलहाल हमें टायर चेंज करने की ज़रूरत नहीं है और ये हमने इसकी नोज़ल कैप लगा दी। तो आज के इस वीडियो से आप समझ पाए होंगे कि Tubeless Tire को कैसे Tube Tire में कन्वर्ट किया जाता है। तो आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे आपको नए वीडियो के नोटिफिकेशन समय पर मिलते रहें। Thank you everyone.